प्रिय दर्शकों, सादर नमस्कार। अगर आप डिप्रेशन से, एंजाइटी से बचना चाहते हैं, Stress से बचना चाहते हैं, तो आज का यह योगासन आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने जा रहा है, जिसका नाम है उत्थित पद्मासन। पद्मासन आपने सुना ही होगा, तो निश्चित है उसी का कुछ ये अलग वेरिएंट है। तो ये इस योगासन के करने से जो पद्मासन के सारे लाभ हैं उसके तो आप हकदार होंगे ही, उससे अधिक आपकी मन में सदैव खुशी रहेगी। वह कब होगी? जब हम अपने मन से किसी भी प्रकार के भय को हटा देते हैं, और यही भय जो है, एंजाइटी है, यही हमारे Stress और डिप्रेशन के कारण बनते हैं। तो आइए हम इसकी विधि को देते, देखते हैं। सबसे पहले तो हम पद्मासन में आ ही जाते हैं, चूंकि इसके नाम में ही पद्मासन है। पद्मासन में आने के लिए आपको दंडासन स्टाफ पोज में आ जाइए, अदरवाइज आप सुखासन से भी हो सकते हैं। हम अपने बाएं पैर को एक्सहेल करते हुए यहाँ दाहिने जांघ पर रख रहे हैं और फिर दाहिने पैर को एक्सहेल करते हुए बाएं जांघ के ऊपर रख रहे हैं। यहाँ प्रयास होगा दोनों एड़ियां हमारी नाभि के बिल्कुल करीब हो। यहाँ नॉर्मल इनहेल एक्सहेल करके आप पहले तैयार हो जाइए। अपने दोनों हाथों को नितंब के बगल में रखिए और पूरा इनहेल करके पूरक करके आप अपने पेट को फुला लीजिए और फिर उसी स्थिति में बने हुए ही, यानी कि अंतर कुंभक बने हुए ही, अपने हाथ पर ही बल देकर इस कंप्लीट बॉडी को उठा लेना है और इसे झुलाना है। तो आइए आप हमारे साथ ही कीजिए। इनहेल, अंतर कुंभक और बॉडी को उठा लीजिए। ये देखिए, ये मेरा बॉडी झूल रहा। जितना देर तक कर सकते हैं कीजिए और फिर नॉर्मल आ जाइए। इसी चीज को आप साइड वाइज देख लीजिए, थोड़ा सा क्लैरिटी आएगा। यहां देखिए, इनहेल एक्सहेल करके पद्मासन में अपने आप को उत्थित पद्मासन के लिए तैयार कर लीजिए। यहां आप देखेंगे कि हम पद्मासन में तो हैं ही, तो इसके सारे लाभ तो आपको पद्मासन वाले मिल ही रहे हैं। जो एक ध्यानात्मक आसन है, ध्यान में जाने के लिए हम प्रिपेयर कर रहे हैं, उसके सारे लाभ आते हैं। इसके अलावा हम अपनी छाती को भी चौड़ा कर रहे हैं। केहुनी जो है, स्कंध है, हमारी जो हाथ है, बाइसेप ट्राइसेप है, इनको भी एक अच्छा बल मिल रहा है, जिसके कारण यह सुडौल और पुष्ट बनने का अवसर मिलता है। इसके साथ ही यह हमारे फेफड़ों और हृदय पर भी काम कर रहा है, क्योंकि जब अपने बॉडी को उठा रहे हैं तो इन फेफड़ा और हृदय को अधिक कार्य करना पड़ रहा है, जिसके कारण इनकी जो हेल्दीनेस है यह भी बढ़ता है। और इसके साथ ही आप तभी जब आपके हृदय और फेफड़ा, ये जो दोनों वाइटल अंग है, हमारी सही से काम करेगी, तभी हम सारी परिस्थितियों को सह पाएंगे। हमारी सहन शक्ति, इंडोरेंस बढ़ जाती है। तभी कहा जाता है कि मन में किसी भी प्रकार का भय, रोष, रुष्ट नहीं होता है और तब खुशी स्वतः आ जाती है। और विशेषकर यह उत्थित पद्मासन जो पढ़ने लिखने वाले लोग हैं, विद्यार्थी हैं, उनको सदैव यह डर रहता है परीक्षा में नंबर आएगा, कम आएगा, क्या होगा नहीं होगा। तो इन सब से भी निजात पाने के लिए उन विद्यार्थियों को उत्थित पद्मासन अवश्य ही करना चाहिए। और इससे जो महिलाएं हैं अगर वो कर रहे हैं तो उनके शरीर पूरा आकर्षक और सुंदर बनता है। तो इसके अलावा यह आप देख ही पा रहे होंगे कि पाचन क्रिया जो हमारे ऑर्गन्स हैं उन पर भी काम हो ही रहा है, जिससे हमारी पाचन क्रिया भी सुचारू हो जाती है और अल्टीमेटली अंततः हमारे शरीर में, संपूर्ण समस्त शरीर में एक खुशी की लहर आ जाती है। तो आइए, और इसकी अगर बारंबारता की बात की जाए तो इसका आप शुरू में दो ही बार करें और धीरे-धीरे बढ़ाकर इसे चार बार कर सकते हैं। तो आइए हम इनहेल कर लिए और यहाँ झुलाना शुरू। यहाँ जितना बार हो सकता है धीरे धीरे जैसे जैसे अभ्यास होगा यह ऊंचा होते जाएगा और ज्यादा पेंडुलम की तरह आपको शरीर बना लेना है। इनहेल कीजिए ताकि आपका शरीर हल्का हो जाए, हवा से झूलना आसान हो जाता है। इस तरह से आप कीजिए। आप हमारे चैनल को अवश्य ही सब्सक्राइब कीजिए और इसका उत्थित पद्मासन का नियमित अभ्यास कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।